जय माता दी मित्रों, TAPOBHOOMI Classes में मैं अवधेश भदौरिया आपका स्वागत करता हूं। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम का अध्याय तीन आज हम पढ़ने वाले हैं। इस अध्याय का नाम है आयोग के कृत्य एवं शक्तियां। अर्थात इस अध्याय में आयोग के क्या-क्या काम हैं और उसको क्या-क्या शक्तियां मिल रखी हैं, इनके बारे में बताया गया है। इस अध्याय में कुल पांच धाराएं हैं, धारा नंबर 16 से लेकर धारा नंबर 20 तक। इसमें ये देखो, यहां पर आपको सारी धाराएं दिख रही हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं एक बार। इसमें धारा नंबर 12 और धारा नंबर 13 सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं क्या कहती है धारा 12। धारा 12 का नाम है आयोग के कृत्य, यानी आयोग को क्या-क्या काम करने होते हैं, ये है धारा 12 में। तो जैसा हम सभी को पता है कि मानव अधिकार आयोग क्यों बनाया गया है, तो वही उसके काम होंगे कि भाई ये करना है आपको, मानव अधिकारों का कहीं भी उल्लंघन हो रहा है तो उसको रोकना है, या फिर कोई भी ऐसा काम जो मानव अधिकार के संवर्धन के लिए, उसके बढ़ावे के लिए जरूरी है, वो आप कर सकते हैं। लेकिन फिर भी यहां पर इन्होंने 9 काम मेंशन किए हैं और 10वें पॉइंट में ये बोल दिया है कि आपको जो भी करना है, जो भी काम मानव अधिकारों के संवर्धन के लिए, बढ़ावे के लिए जरूरी है, आप वो करिए। तो यहां पर जो महत्वपूर्ण काम है वो हम देख लेते हैं। जो सबसे पहला काम है वो है मानव अधिकार आयोग मानव अधिकारों के उल्लंघनों की जांच करेगा। अब ये किन मामलों की जांच करेगा, इसको कहां से पता चलेगा कि हमको इस चीज की जांच करनी है। जहां भी मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा होगा वहां पर ये सबसे पहले तो स्वप्रेरणा से जांच कर सकता है। स्वप्रेरणा का मतलब है दोस्तों कि कोई ऐसा मामला जो इसको खुद से मालूम हो, आयोग के नजर में खुद से हो कि ये मामला बेहद महत्वपूर्ण है, यहां पर मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, तो इसकी जांच उन्हें करनी चाहिए। तो ये खुद से वहां पे उस मामले को लेके आएंगे और उस भी उसकी जांच करेंगे। ठीक है दोस्तों, दूसरा जो इनका दूसरा जो पॉइंट है वो है दुष्प्रेरण की जांच। तो पहले आप लोग ये देख लीजिए कि दुष्प्रेरण क्या होता है। मान लिया किसी एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति से बोला कि जाके उस तीसरे व्यक्ति के मानव अधिकारों का उल्लंघन कर दो, और उस दूसरे व्यक्ति ने तीसरे व्यक्ति का जाके मानव अधिकार का उल्लंघन कर दिया। इसका मतलब है कि जो पहला व्यक्ति था उसने दूसरे व्यक्ति को दुष्प्रेरित किया कि भाई तू ऐसा कर, उसके अधिकारों को छीन, उसके अधिकार, उसको परेशान कर, उसके मानव अधिकारों का उल्लंघन कर। ठीक है, तो इस पहले वाले व्यक्ति ने दुष्प्रेरण किया है, तो इसकी भी जांच मानव अधिकार आयोग कर सकता है। तीसरा है किसी लोक सेवक द्वारा एचआरवी को रोकने में उपेक्षा। एचआरवी क्या है दोस्तों? एचआरवी है ह्यूमन राइट वायलेशन, यानी कि मानव अधिकार उल्लंघन को रोकने में कोई लोक सेवक उपेक्षा कर रहा है तो उसकी भी जांच कर सकते हैं। देखो, इसको कैसे समझ सकते हैं दोस्तों? जैसे कि मान लीजिए किसी जगह पे मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है और आप उस जिले के कलेक्टर महोदय के पास गए कि कहा कि महोदय यहाँ पर मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, आप कुछ करिए, तो वो आपको वैसे ही आश्वासन दे दें, हाँ हाँ करेंगे करेंगे, और किया कुछ नहीं, तो उन्होंने उपेक्षा की आपकी। तो आप इस पे भी शिकायत कर सकते हैं मानव अधिकार आयोग से, और मानव अधिकार आयोग इस पे जांच कर सकता है, इस बात की उसको शक्ति है। चौथा है कि किसी पीड़ित या उसकी ओर से किसी व्यक्ति द्वारा याचना करने पर जांच। अब देखो, छोटी मोटी जगहों पर मानव अधिकार का उल्लंघन हो रहा है तो आयोग को पता तो चल नहीं पाएगा, तो वो स्वप्रेरणा से हर एक मामले की जांच तो कर नहीं सकता। अब कोई पीड़ित है तो वो खुद से पहुंच जाए कि हमारे मानव अधिकारों का हनन हुआ है, उल्लंघन हुआ है, तो हमारी जांच कीजिए, तो उसकी भी जांच करेगा। अब बहुत से लोगों को तो पता ही नहीं होता कि उनके मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, उनके मानव अधिकार छीने जा रहे हैं, परेशान है, उनको नहीं पता होता। उनकी तरफ से किसी और ने याचिका दायर कर दी कि इनके मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, आपको जांच करनी चाहिए, तो ऐसे मामलों में भी वो जांच कर सकते हैं। और इसमें एक और पॉइंट है आखिरी, वो है कि न्यायालय द्वारा यदि ऐसा निर्देश या आदेश दिया गया हो, यानी किसी मामले में न्यायालय ने निर्देश दिया हो कि यहाँ पर मानव अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, आप इसकी जांच कीजिए। होता क्या है कि मान लीजिए कोर्ट में कोई केस आया जो मानव अधिकारों के उल्लंघन से संबंधित है, तो कोर्ट अपना वक्त जाया ना करते हुए सीधे इनको पहुंचा देता कि आप देखिए जरा, इसमें आप एक्सपर्ट हैं इस काम में, तो ये लोग उसको देखते हैं। यहां पर अब बी पॉइंट है कि अगर किसी कोर्ट में, न्यायालय में कोई कार्यवाही चल रही है और मानव अधिकार आयोग समझ रहा है कि इसमें उसको भी शामिल होना चाहिए इसकी जांच में, तो वो न्यायालय की इजाजत से उसमें हस्तक्षेप कर सकेगा। तीसरा पॉइंट है यहां पर सी कि राज्य सरकार की अनुमति से जेल या अन्य संस्था जहां पर उपचार, सुधार या संरक्षण के प्रयोजन के लिए व्यक्तियों को निरुद्ध रखा जाता है, उनके निवासियों के जीवन की दशाओं का अध्ययन करना और सरकार को सिफारिश भेजना। यानी कि क्या है कि ऐसी जगह जहां पर कोई किसी को उपचार के लिए रखा गया है, निरुद्ध रखने का मतलब है यहां पर बंदी बना के रखा गया है, बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है, या सुधार के लिए रखा गया है, जैसे कि पागल खाना है, वहां लोगों को बंदी बना के रखा जा सकता है, कैद में रखा जाता है, लेकिन उपचार के लिए। जेल है, वहां पर सुधार के लिए कैद में रखा जाता है। तो ऐसी जगहों पर मानव अधिकारों को उचित तरीके से निभाया जा रहा है कि नहीं, इसकी जांच कर सकता है, लेकिन राज्य सरकार से अनुमति लेके ही जाएगा। ये जेल के अंदर जाएगा, पागल खाने के अंदर जाएंगे मानव अधिकार आयोग के सदस्य लोग या फिर जिस भी अधिकारी को ये लोग अपॉइंट करके भेजें, वो वहां जाएंगे, देखेंगे वहां की जीवन दशाओं को कि यहाँ पर मानव अधिकारों के हिसाब से काम चल रहा है कि नहीं। अगर नहीं चल रहा है तो कुछ सिफारिशें देंगे राज्य सरकार को कि आप ऐसा ऐसा कर लीजिए। ठीक, धारा बारह का जो डी पॉइंट है वो है मानव अधिकारों के संरक्षण के लिए ये लोग संविधान या फिर कोई नियम आया है, कानून का कोई नियम आया है, उसमें जो प्रावधान दिए गए हैं उनको ये लोग फिर से देखेंगे और देखेंगे कि इनके इम्प्लीमेंटेशन सही हो रहा है कि नहीं, इनके इम्प्लीमेंटेशन में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, ये कानून सही भी है कि नहीं, ये व्यवहारिक है, ये सब चीजें देखेंगे और देखने के बाद फिर ये सिफारिश करेंगे कि इसमें ये कमी है, इसको दूर किया जाए। ये सब काम है इनका, क्योंकि देखो इनका मूल काम है मानव अधिकारों को संवर्धित करना, उसके लिए ये सारी चीजें जरूरी होती हैं। ऐसे ही एफ में दिया गया है कि मानव अधिकारों पर हुई संधियों एवं अंतरराष्ट्रीय लेखाओं का अध्ययन करेंगे और उनका प्रभावी क्रियान्वयन के लिए सिफारिश देंगे। जैसे इंटरनेशनल लेवल पे कहीं कोई संधि हुई है या फिर कोई समिट हुई है जहां मानव अधिकारों के बारे में बात की गई है, तो ये उनके क्रियान्वयन के लिए अपने देश में बताएंगे कि अपन को भी ऐसा ऐसा करना चाहिए। ठीक, और जो इनका का, काम है, एक काम ये भी है कि ये सभी को मानव अधिकारों के प्रति साक्षर करें। बहुत से लोगों को तो पता ही नहीं होता कि मानव अधिकार क्या हैं, वो उनको पूरे मानव अधिकार मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। और ऐसे एनजीओ की मदद करना, उनको प्रोत्साहित करना जो मानव अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं या मानव अधिकारों के संवर्धन के लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बाकी के इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इनमें पहला पॉइंट ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि जांच से संबंधित था कि मानव अधिकार के उल्लंघनों की जो जांच है उससे संबंधित पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। और एक राज्य सरकार की अनुमति से ये जो जेल, पागलखाने वगैरह का विचरण कर सकते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि ऐसा कोई भी काम हो जो मानव अधिकारों का संवर्धन करेगा, ये लोग कर सकते हैं। अब हम देखते हैं धारा तेरह। चूंकि धारा बारह में दिया गया था कि ये लोग जांच कर सकते हैं मानव अधिकारों के उल्लंघन की, तो उससे संबंधित इनको शक्तियां भी मिलनी चाहिए। अब ऐसा तो है नहीं कि मान लो मैं ही खड़ा हो गया कि हाँ मेरे को जांच करनी है अपने पड़ोसी के घर में कि यहां पर भाई मानव अधिकार कैसे चल रहे हैं, तो पड़ोसी कहेगा अबे जा अपना काम कर, है कि नहीं। और वहीं पर अगर मैं मानव अधिकार आयोग का सदस्य हूं, यानी कि मेरे को कोई शक्ति दी गई है जांच से संबंधित, तो मैं वहां पर जांच कर सकता हूं। तो वैसा ही सेम टू सेम काम यहां पर है कि जांच से संबंधित शक्तियां धारा तेरह में बताई गई हैं। तो इनको क्या शक्तियां दी गई हैं? इनको जो शक्ति दी गई है वो प्रमुख ये है कि आयोग को सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत सिविल न्यायालय की शक्तियाँ प्राप्त होंगी। यानी कि जो सिविल कोर्ट को जो भी पावर्स होती हैं, वो सारी पावर्स इसको दे दी जाएँगी कि आप जाँच कर रहे हो तो आप बिल्कुल सिविल कोर्ट हो, ये मान के चलो। तो उनके पास जो भी पावर्स होती हैं यहाँ पर लिखी हैं, जैसे गवाहों को बुलाना, दस्तावेज़ मंगवाना या फिर न्यायालय से कोई ज़रूरी कागजात मंगवाना, ये सारे काम हैं, आप वीडियो पॉज करके इनको पढ़ भी सकते हैं। ठीक है? बाकी साथ ही साथ कोई ऐसा व्यक्ति है जिससे इनको कोई ज़रूरी सूचना मंगवानी है या कोई या कोई दस्तावेज़ मंगवाना है और उसका, उस व्यक्ति का यह कर्तव्य है कि इनको वह दस्तावेज़ या सूचना देनी चाहिए और वो नहीं देता है तो उसको भारतीय दंड संहिता की धारा 176, 177 के तहत दंडित करना होता है। धारा 177 और 176 जो है भारतीय दंड संहिता की, उस धारा में लोक सेवक की बात ना मानने से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात दी गई है इस जगह कि आयोग ने कोई अधिकारी नियुक्त किया इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, ऐसा अधिकारी जो राजपत्रित अधिकारी के रैंक से नीचे का ना हो, तो आयोग को लगता है कि किसी के मकान में या किसी जगह पर कोई ऐसा सबूत है या कोई ऐसा दस्तावेज़ है जिसकी केस के लिए ज़रूरी है, तो ये उस अधिकारी को वहाँ पर पहुंचाकर वो दस्तावेज़ मंगाने के लिए पावर रखता है। ये उस अधिकारी को पहुंचाएगा कि आप उस भवन में जाइए, वहाँ से ये काम लेके आइए। ये धारा तेरह के बाकी के शेष नियम है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए मैं इनको नहीं समझा रहा यहाँ पर। अगर आप इनको पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इनको आराम से पढ़ सकते हैं। अब हम आते हैं धारा चौदह। धारा चौदह में अनुसंधान यानी कि इन्वेस्टिगेशन के बारे में बताया गया है कि सबसे पहले तो जाँच कर सकता है, जाँच करने की शक्ति भी दी, अब इन्वेस्टिगेट भी करेंगे। इन्वेस्टिगेट कैसे करेंगे, क्योंकि बहुत कम लोग होते हैं, तो ये इन्वेस्टिगेशन के लिए कोई भी अधिकारी की नियुक्ति कर सकते हैं। हम पिछले वीडियो में भी ये चीज देख चुके हैं कि इनको किसी काम के लिए जिस भी अधिकारी या स्टाफ की नियुक्ति करनी होती है तो ये तुरंत कर सकते हैं। तो या फिर इन्वेस्टिगेशन के लिए कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की भी सेवा ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए इनको भारत सरकार या राज्य सरकार से से सहमति लेना आवश्यक होता है कि हम फलाने अधिकारी को नियुक्त कर रहे हैं, आप अपने अधिकारी को हमें दे दीजिए, ठीक है, या फिर हम इस एजेंसी को नियुक्त कर रहे हैं इस चीज की जानकारी के लिए, मान लो हमने सीबीआई को नियुक्त कर दिया या आईबी को नियुक्त कर दिया। इस तरीके से होता है कि हम इस एजेंसी को नियुक्त कर रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार और केंद्र सरकार जिस पे जिससे भी संबंधित ये मामला है उससे अनुमति लेनी होती है, उससे सहमति लेनी होती है।
यहाँ पर भी जो जाँच अधिकारी होता है और जो जाँच एजेंसियाँ होती हैं, उनको भी इन्वेस्टिगेशन के लिए बहुत सारी पावर्स दी जाती हैं, क्योंकि बिना पावर के तो कोई इन्वेस्टिगेट कर नहीं सकता। और जब ये लोग इन्वेस्टिगेट कर लेते हैं तो इनकी ये जाँच एजेंसियाँ जाँच की रिपोर्ट को तय समय सीमा में आयोग को दे देती हैं। तत्पश्चात आयोग इन रिपोर्टों पर विचार करता है कि ये जाँच सही है या नहीं। साथियों, अब आते हैं धारा पंद्रह पर। धारा पंद्रह में बताया गया है कि आयोग के समक्ष जिन व्यक्तियों ने कोई साक्ष्य यानी एविडेंस या गवाही दी है, उन पर कोई भी सिविल या दांडिक कार्रवाई नहीं की जाएगी। लेकिन अगर किसी ने झूठी गवाही दी है या झूठा साक्ष्य दिया है तो उसके ऊपर दंडात्मक कार्रवाई उस विशेष गवाह के लिए ही की जाएगी। लेकिन कब की जाएगी, इसके लिए भी कुछ नियम कानून है। वह तभी कार्रवाई हो सकती है जब वह उत्तर कार्रवाई से सुसंगत हो तथा आयोग को ऐसा लगे कि यहाँ पर कार्रवाई की जानी चाहिए। अब आते हैं इस अध्याय की आखिरी धारा पर, धारा 16। धारा 16 है प्रतिकूल प्रभाव डालने की संभावना पर व्यक्तियों की सुनवाई। इस धारा में अगर जाँच आयोग को किसी भी स्तर पर यह लगता है कि उन्हें किसी व्यक्ति के आचरण के बारे में जाँच करना ज़रूरी है, या फिर उसे यह लगे कि किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा पर उस जाँच से प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है, तो वह उस व्यक्ति को जाँच में सुने जाने का तथा अपने बचाव में एविडेंस प्रस्तुत करने का अवसर प्रदान करेगा। इसका मतलब क्या है दोस्तों? इसका मतलब यह है कि अगर कोई भी केस चल रहा है मानव अधिकार से संबंधित और वहाँ पर किसी व्यक्ति के आचरण की हमको जाँच करनी है, तो ऐसा ज़रूरी आ जाता है कभी-कभी केस में कि उसके आचरण की आचरण की जाँच करना ज़रूरी हो जाता है। तो हम उस व्यक्ति से पहले पूछेंगे कि देखिए आपके खिलाफ ये जाँच हो सकती है, तो पहले आप हमको ये बताइए कि क्यों ना हम ये जाँच करें आपके ऊपर, आखिर क्या वजह है कि हम आपके आचरण की जाँच ना करें। या फिर कहीं से मानव अधिकार आयोग को ये लगता है कि किसी बड़े व्यक्ति पे मानव अधिकार उल्लंघन का आरोप लगा है और मानव अधिकार आयोग ये समझता है कि अगर इस पे ये केस चलाया जाएगा और मीडिया ट्रायल होती है तो इसकी प्रतिष्ठा पर काफ़ी आँच आएगी। तो उसको पहले मानव अधिकार आयोग एक बार अपना जवाब प्रस्तुत करने के लिए कहेगा कि आखिरकार ये मामला क्या है, हमको बताइए। अगर आयोग को फिर भी ये लगेगा कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है तो वो उसकी जाँच करेगा। क्योंकि बात ऐसी है कि मानव अधिक, हम चले थे मानव अधिकार, अधिकारों का संरक्षण करने और खुद ही मानव अधिकारों की बैंड बजा दी। मतलब किसी की जाँच भी ऐसे की कि उसके, उसकी पूरी इज़्ज़त डुबो डाली अपन ने। तो वहाँ पे मानव अधिकारों का उल्लंघन ही हो गया एक तरीके से। लेकिन यहाँ भी, इसमें भी अगर किसी गवाह की साख पर ही आक्षेप लगा हो तो फिर इस धारा की बात लागू नहीं होती। मतलब अगर किसी के आचरण से संबंधित ही कोई केस लगाया गया हो, मान लीजिए किसी ने, किसी व्यक्ति ने, कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है, उसने किसी का रेप कर दिया तो वहाँ पर फिर ये लोग उसको बचाव के लिए शुरुआत में साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए समय नहीं देंगे, उस पर सीधे केस चालू करेंगे, क्योंकि यहाँ पर उसके आचरण पे ही आक्षेप लगा दिया गया है। तो दोस्तों, बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, मुझे सुझाव भी दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि आपको आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते।